नमस्कार, मैं डॉक्टर रमन मिश्र, केंद्रीय संस्कृत विश्वविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ। एक हमें विशेष चीज़ और ध्यान देनी चाहिए। प्रायः हम सभी लोग दीपावली की रात्रि में भगवान गणेश और गौरी की साधना करते हैं, पूजा करते हैं, लेकिन एक क्रम प्रायः हम उसका पालन नहीं करते, जो विशेष रूप से कुछ ग्रंथों में वर्णित है और जिसका प्रभाव बड़ा तीव्र है। इस वर्ष अगर आप लोग ये करते हैं तो आपको इसका प्रतिफल भी मिलेगा। वो क्या क्रम है? तो भगवान कुबेर का पूजन। दीपावली की रात्रि में जब भगवान गणेश गौरी का पूजन हम कर रहे हैं, तभी हमें कुबेर की साधना भी करनी चाहिए और उसमें विशेष कुछ नहीं करना है। बस एक पुष्प में गंधाक्षत लगा करके भगवान कुबेर का ध्यान करें, क्योंकि कुबेर जो है वो सारी की सारी जो चराचर जगत की संपत्ति है, जो भी समृद्धि है, जो भी रसायन है, जो भी रत्न मणि मंडित इत्यादि जो भी वैभव की चीज़ें हैं, उन सब का अधिकार उन उनका है, ऐसी हमारी मान्यता है। तो उनका ध्यान करते हुए एक पुष्प छोड़ें वहीं। और विशेष जो चीज़ मैं बतला रहा हूँ, ये आवश्यक रूप से आप करें कि उनको खड़े धना जो होते हैं, जिसका हम धनिया पेस्ट बन जाता है, जो खड़े धना और थोड़ा सा गुड़, ये एक कटोरी में लें, उसमें दूर्वा अथवा तुलसी पत्र अथवा रक्त पुष्प रखें और तीन बार जल ऊपर से घुमा करके कुबेर भगवान को ये नैवेद्य समर्पित करें। ये बहुत महत्वपूर्ण उपाय है, इसके अपने प्रभाव हैं। तो कुबेर को गुड़ और धने का नैवेद्य आप अवश्य लगाएं और उनका स्मरण करते हुए उनको एक गंधाक्षत पुष्प से जरूर स्मरण करें और उनको पूजित करें। ये एक क्रम हम सभी लोगों को आवश्यक रूप से दीपावली के पूजन के दिन करना चाहिए।